नमस्ते मित्रों, पिछले वीडियो में हमने मनस्तत्व पर चर्चा करी थी। आज हम चर्चा करेंगे अक्षरों के विषय में और ये जानने का प्रयास करेंगे कि यह ओम क्या होता है।
जब पश्यंती ओम रश्मि की तीव्रता मनस्तत्व में बढ़ती है तो वह अनेक छोटे बड़े वाइब्रेशंस की उत्पत्ति अचानक बहुत तेजी से करने लगती है। यह स्पंदन ही प्राथमिक प्राण रश्मियों और भूरादि व्याहृति रश्मियों के रूप होते हैं। इस टॉपिक में महर्षि ऐत्रेय महिदास जी का वचन देख सकते हैं। इस कंडिका पर डिटेल डिस्कशन Ved vigyan alok ग्रंथ में मिल जाएगा, पर यह शॉर्ट में बता सकते हैं कि पश्यंती ओम रश्मि की तीव्रता बढ़ने से 12 प्रकार के पदार्थों की उत्पत्ति होती है, जिसमें से एक ओम ही है और 11 प्रकार की प्राण रश्मियां हैं। इन प्रकारों पर विस्तृत चर्चा हम आगे करेंगे। महर्षि व्यास जी प्राण तत्व के बारे में यह कहते हैं। इन सूत्रों से क्लियर है कि प्राण टाइनी वाइब्रेशंस वाले होते हैं। यह स्पंदन बहुत तीव्रता से ऐसे बनते हैं जैसे मानो कोई शक्ति किसी समुद्र में एकाएक असंख्य छोटी बड़ी लहरें उत्पन्न कर रही हो। यहाँ पर यह ध्यान रखना आवश्यक है कि पदार्थों के बनने की इस सीरीज में नए पदार्थ बनने पर भी पिछला पदार्थ भारी मात्रा में बचा रहता है, जैसा हमने पिछले वीडियो में भी बताया था, जो अगले पदार्थ को कंप्रेस करके उससे अग्रिम पदार्थ की उत्पत्ति ईश्वर, काल और ओम रश्मि की प्रेरणा से करता है। चाहे प्राण रश्मियां हों या छंद रश्मियां, ये सभी अक्षरों से बनती हैं। इसीलिए पहले हम ये विचार करते हैं कि अक्षरों के विषय में ऋषियों का क्या कहना है। इन प्रमाणों से सिद्ध होता है कि अक्षर वाक रूप हैं। इसका दूसरा अर्थ यह भी है कि जो भी वाक है, अर्थात छंद हैं या ऋचाएं हैं, वे सब अक्षरों से बनी हैं। यह अक्षर कभी नष्ट नहीं होते, न क्षीण होते हैं, न रिसते हैं, न घटते हैं, न मिटते हैं, न पुराने होते हैं। इसीलिए इन्हें अक्षर कहा जाता है। प्रलय काल में भी यह अक्षर डॉर्मेंट स्टेट में प्रकृति रूप मूल पदार्थ में बने रहते हैं, जैसा हमने पिछले वीडियो में बताया था। वाक अर्थात वाणी या विभिन्न रश्मियां जो आगे बनेंगी, इनमें अक्षरों का निवास होता है। यह अक्षर संपूर्ण ब्रह्मांड का अक्ष होते हैं, आधार होते हैं। जितने भी elementary particles, photons, quanta, stars, planets, galaxies, atoms, molecules, space, strings, सब इन अक्षरों से ही बनते हैं। जैसा हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था, महत्तत्व की अवस्था अक्षर रूप होती है, अर्थात जो अक्षर हैं वह महत्तत्व के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, उसके एलिमेंट्री यूनिट्स हैं, उसके परमाणु हैं। इससे यह सिद्ध होता है कि महत्तत्व में अक्षर व्यक्त हो जाते हैं। अक्षर दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। आइए देखते हैं स्वर के विषय में आर्ष ग्रंथों में क्या कहा गया है।
इसका अर्थ यह है कि स्वर बहुत छोटे कंपन होते हैं जो लगातार लंबी दूरी तक गतिमान नहीं रह पाते। जब तक यह अक्षर अन्य अक्षरों, विशेषकर व्यंजनों के साथ मिलकर छंद रूप धारण नहीं करते, तब तक फोर्स, लाइट, गति आदि का सोर्स नहीं होते। इसीलिए एक प्रकार से अक्षरों को रश्मि भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि यह अक्षर स्वतः रश्मि रूप व्यवहार नहीं कर पाते। आपको याद होगा हमने एक पुराने वीडियो में रश्मि की परिभाषा बताई थी। तो यह अक्षर इंडिपेंडेंटली नियंत्रण या रेगुलेशन अर्थात सृष्टि निर्माण का कार्य नहीं कर पाते जब तक छंद रूप में परिवर्तित नहीं होते। स्वर वाणी का रूप होते हैं। संपूर्ण प्रजा अर्थात सृष्टि के सभी उत्पन्न पदार्थों की रचना में स्वरों की सर्वाधिक भूमिका होती है और यह स्वर मैग्नीट्यूड में इनफाइनाइट होते हैं। व्यंजन के बारे में ऋषि कहते हैं कि व्यंजन स्वरों के साथ ही कार्य करते हैं। हम बिना स्वरों के व्यंजन बोल ही नहीं सकते। मनस्तत्व में यह व्यंजन छोटे विस्फोटों के रूप में प्रकट होते हैं और स्वरों के साथ मिलकर सूक्ष्म छंद रश्मि रूप धारण करके मोशन कर पाते हैं। ओम, भू, भुवः आदि छोटी छंद रश्मियों के कुछ उदाहरण हैं। स्वर अकेला शब्द हो सकता है, पर व्यंजन नहीं। गंभीर चिंतन की बात यह है कि वैदिक शब्दों का उनके अर्थों से नित्य संबंध होता है। ऐसा और किसी भाषा में नहीं होता। यह संस्कृत भाषा की ऐसी विशेषता है जो संस्कृत को ब्रह्मांड की भाषा, ईश्वर की भाषा सिद्ध करती है। जैसे एक शब्द है अग्नि, जिसका अर्थ photon, charge, quanta, elementary particle, आग या विद्युत या चुंबक आदि कंटेक्स्ट के आधार पर कुछ भी हो सकता है। तो जहाँ भी यूनिवर्स में ये वाचक छंद अग्नि बनेगा, वहाँ उसके वाच्य पदार्थ जैसे चार्ज या आग या विद्युत आदि की उत्पत्ति या बढ़ोतरी होगी। और जहाँ भी यह वाच्य पदार्थ होंगे, वहाँ उनकी वाचक वैदिक शब्द रश्मि बिल्कुल होगी। ऐसा इंग्लिश के वर्ड फायर का रिलेशन उस फायर सब्सटेंस से नहीं होता। इसीलिए यह कहा गया है कि इस ब्रह्मांड अर्थात एटम्स, मॉलिक्यूल, स्टार्स, प्लेनेट आदि समस्त पदार्थों की उत्पत्ति वैदिक अक्षरों, छंदों और मंत्रों से हुई है। इसीलिए पूरे सृष्टि विज्ञान या वैदिक विज्ञान को समझने के लिए सभी वैदिक पदों का अर्थ और उनका सृष्टि पर प्रभाव समझना अति अनिवार्य है। इसीलिए संस्कृत भाषा की व्याकरण अत्यंत व्यवस्थित है। ऐसा इसीलिए भी हो पाता है क्योंकि संस्कृत भाषा में जो लिखा जाता है वही पढ़ा जाता है, परंतु अन्य भाषाओं जैसे इंग्लिश में ऐसा नहीं है। उदाहरण के लिए इंग्लिश में लिखा जाएगा टी I am E और बोला जाएगा time, लेकिन संस्कृत में लिखा जाएगा का ल तो बोला भी वही जाएगा का ल।
ऐसे ही कुछ और शब्दों के बारे में जानने के लिए आपको Acharya Agnivrat नैष्ठिक जी की Ved vigyan alok की क्लास 137 का वीडियो जरूर देखना चाहिए। इसी तरह वैदिक संस्कृत भाषा में प्रत्येक अक्षर का भी अर्थ होता है, जिससे उसका नित्य संबंध होता है। इस अक्षर विज्ञान पर डिटेल्स जानने के लिए आर्य विद्वान पंडित रघुनंदन शर्मा जी कृत वैदिक संपत्ति नामक ग्रंथ पढ़ना चाहिए। सारांश रूप में अक्षरों के अर्थ वैदिक रश्मि विज्ञानम पुस्तक में भी मिल जाएंगे। अब सबसे पहले इन अक्षरों से मिलकर बनने वाले सबसे महत्वपूर्ण शब्द ओम पर चर्चा करते हैं। यह शब्द तीन अक्षरों से बनता है, अ, उ और म। डिफरेंट परम्यूटेशंस कॉम्बिनेशंस के अनुसार यह तीन अक्षर अलग-अलग शब्दों की रचना कर सकते हैं, जैसे अम, उम, म, मो, मु आदि। पर पहले अ, फिर उ और फिर म के योग से जब ओम रश्मि बनती है तो यह सबसे व्यापक बल और गति से युक्त होती है। वैदिक ऋचाओं में शब्दों के सीक्वेंस में चेंजेस करने से उस ऋचा का सृष्टि पर इफेक्ट चेंज हो जाएगा। इस प्रकार शब्दों में अक्षरों के क्रम में फेरबदल करने से भी शब्दों का सृष्टि पर प्रभाव भी अलग-अलग होगा। गुरुजी के अनुसार अगर किसी शब्द में पहले स्वर आए, उसके बाद व्यंजन, जैसे अ और म से बने अम, तो उस पद का प्रभाव सृष्टि पर अधिक शक्तिशाली होगा उस पद से जिसमें व्यंजन पहले आए और स्वर बाद में, जैसे म और अ से बने म। अम रश्मि में मनस्तत्व की मात्रा म रश्मि की अपेक्षा कुछ अधिक मात्रा में होगी। जैसे पानी से बनी कुछ लहरों में ज्यादा पानी होने से वे अधिक शक्तिशाली होती हैं और कुछ लहरें कम पानी होने से कम पावरफुल। वैसे ही ओम छंद रश्मि में मो छंद रश्मि की अपेक्षा ज्यादा मनस्तत्व होता है। ओम एक दैवी गायत्री छंद रश्मि है। रश्मियों के प्रकार पर डिटेल्स आगे आएंगे। पश्यंती ओम छंद रश्मि में अन्य किसी भी दैवी गायत्री छंद की तुलना में परा ओम रश्मियों की मात्रा ज्यादा होने से इसकी रीच मैक्सिमम होती है। ईश्वर का मुख्य नाम ओम है। बाकी नाम परमात्मा के गुणों पर आधारित हैं, जैसे इंद्र, विष्णु, कुबेर आदि। कौन से नाम परमात्मा के किस गुण के कारण सिद्ध होते हैं, ये जानने के लिए सत्यार्थ प्रकाश चैप्टर वन पढ़ना चाहिए। इस ओम छंद रश्मि का डायरेक्ट कनेक्शन उस ओम वाची ईश्वर से होता है, इसीलिए ये ओम छंद रश्मि केवल ईश्वर से अफेक्ट होती है, ईश्वर से ही प्रेरित होती है और किसी से नहीं।
फिर ये ओम छंद अन्य सभी छंदों को प्रेरित करता है। इसीलिए ओम सर्वप्रथम रश्मि रूप व्यवहार करने वाला छंद है। काल तत्व, जैसा हमने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस किया था, वो भी परा ओम रश्मि रूप ही है, जो अगले सभी पदार्थों को प्रेरित करता है। इस टॉपिक पर अगर महर्षि पाणिनि के धातु पाठ की साइंटिफिक स्टडी करी जाए तो उससे चमत्कारी परिणाम निकल सकते हैं। ओम शब्द के अर्थ भी व्यापक हैं। ओम शब्द 20 प्रकार के अर्थों को प्रकाशित करता है, अर्थात इस शब्द से सृष्टि पर 20 प्रकार के प्रभाव पड़ते हैं। इतने प्रभाव अन्य किसी शब्द के नहीं। ओम छंद पर महर्षि जैमिनी के कथन देखते हैं। इन वचनों से पता चलता है कि ओम ही त्रयी विद्या है, अर्थात ऋक यजु साम, अर्थात चारों वेद ओम से ही प्रकट हुए हैं। ओम के प्रकट होने के बाद ही सभी अक्षर व्यक्त होते हैं। ओम ही मन है, क्योंकि पूरे मनस्तत्व में ओम रश्मि व्याप्त रहती है। ये ओम शब्द संपूर्ण सृष्टि का सार है, बीज है। ओम रश्मि की स्पेशलिटी यह है कि यह दैवी गायत्री छंद रूप होकर भी, शब्द रूप होकर भी अक्षर रूप है, क्योंकि यह रश्मि कभी नष्ट नहीं होती। मांडूक्य उपनिषद के वचन के अनुसार यह जो संपूर्ण जगत का विस्तार है, यह ओम अक्षर ही है, अर्थात ओम अक्षर के कारण ही है। समस्त पदार्थ जैसे atom, strings, waves, space, stars, planets आदि सभी उस ओम की ही व्याख्या कर रहे हैं। जो बीत गया, जो हो रहा है और जो ब्रह्मांड में आगे होगा, वो सब ओम ही है। अर्थात उन सब क्रियाओं के मूल में वाचक ओम रश्मि और वाच्य ओम ईश्वर का बल होता है। जो तीनों कालों से परे हैं वह भी ओम है, मतलब प्रकृति में भी ओम है, जीवात्मा के निकट भी ओमकार काल है और जीवात्मा के अंदर वाच्य ओम ईश्वर है। परा ओम रश्मि मनस्तत्व को प्रेरित करती है और मनस्तत्व पश्यंती ओम रश्मियों को प्रेरित करता है। इसीलिए आपको ध्यान होगा, हमने पिछले वीडियो में इन तत्वों के एक दूसरे के रिलेटिव पुरुष और स्त्री रूप व्यवहार की बात करी थी। अक्षर विज्ञान की दृष्टि से अगर हम अ, उ और म अक्षरों के अर्थों पर गंभीरता से विचार करें तो हमें समझ में आएगा कि ओम रश्मि इतने व्यापक बल वाली कैसे होती है। इस अक्षर विज्ञान के अनुसार ओम रश्मि बहुत ही टाइनी वाइब्रेशन होता है मनस्तत्व में, जो लगभग जीरो फ्रीक्वेंसी का होता है। समझने के लिए इतना छोटा कि नथिंग जैसा प्रतीत होता है, मानो जैसे वो साउंड वाइब्रेशन एग्जिस्ट ही ना करता हो, फिर भी अत्यंत व्यापक हो। ऐसी यह ओम रश्मि सर्वप्रथम उत्पन्न सूक्ष्म ऊर्जा का रूप होती है वैदिक दृष्टिकोण से। इसको मॉडर्न साइंस की एनर्जी से कंपेयर नहीं किया जा सकता।
यह ओम रश्मि दूर दूर तक अकस्मात प्रकट होती है और आगे बनने वाले हर एक पदार्थ को, सभी एनर्जीज को उत्पन्न करती है, कंट्रोल करती है और बांधती अथवा मापती है। यह ओम रश्मि अद्वितीय है। वास्तव में यही ब्रह्म का अद्वैतपन है, क्योंकि उसके जैसा सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापक, सर्वज्ञ अन्य कोई पदार्थ की सत्ता नहीं होती। अद्वैतवाद का अर्थ यह नहीं होता कि केवल ब्रह्म ही है और कोई पदार्थ है ही नहीं। जैसा कहा जाए कि श्री राम जी अद्वितीय योद्धा थे, इसका अर्थ यह नहीं कि कोई और योद्धा नहीं था। योद्धा तो बहुत थे, पर श्री राम जी जैसा कोई नहीं था। यहाँ पर यह जानना आवश्यक है कि परा ओम रश्मियों की तीव्रता में बदलाव नहीं होता, लेकिन पश्यंती ओम रश्मियों की तीव्रता में ईश्वर प्रयोजन के अनुसार चेंजेस करता रहता है। इसीलिए अलग-अलग क्रिएशन स्टेजेस में एज पर नीड मनस्तत्व में फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं।
तो मित्रों, आज की चर्चा में इतना ही। अगले वीडियो में हम बात करेंगे व्याहृति रश्मियों और प्राण रश्मियों के अलग-अलग प्रकारों के बारे में, उनके क्या गुण होते हैं, उनके क्या कर्म होते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय मां वेद भारती।